बॉलिवुट के शेहनशा अमिता बच्चन तीन दिन के बाद मुंबए के नानावाटी हॉस्पिटल से कल रात याने के 8 ओक्टोबर को घर आए और उनके शुपचिन तक और मीडिया ने उनके गाड़ी को घेर लिया रिपोर्ट के मुताबिक ये बताया जा रहा था कि उन्हें लिवर से जुड़ी कुछ समस्या हुई थी जिस कारण उन्हें ICO में रखे जाने की बात की जा रही थी लेकिन फिर पता चला कि बिग भी रूटीन चेक अप के लिए नानावाटी हॉस्पिटल गए थे अब इन रिपोर्ट पर भढके अमिता बच्चन अस्पताल से घर लोटने के बाद उन्होने ब्लॉग लिखा जिसम उन्होने मीडिया को लताडा गुसा करते हुए उन्होने लिखा Do not break the code of professional documentation, ailments and medical conditions are a confidential individual right, its exploitation and its attempted commerce are a social illegality, respect and give required understanding to this, all is not in the world of sale, my love and my gratitude for all, for all that consider care, that consider concern and consider prayer for me बात तो सही कई है बिगबी ने, सेहत से related कोई भी दस्तावेज और रिपोर्ट्स confidential होती है, और किसी का कोई हक नहीं है कि बिना जाने कुछ भी लिखे इनके बातों से कितने एगरी करते हो आप, पोस्ट करिए अपने comments लिखे अपने, बिल्ग करते हैं, आपिय। कर हम व को पिस बुपका और झाल Idea थो को पूर जगर प्लिए जी उने रो जो फड़र आ, य मों जड त है झाल कि य новыхति को तो खो कि ऐ दो Sport दगजाई, और जमसाई समय नहाँ अजाँ का onboard me वी key का नही कर दो चक्ड के टू कि अपनाय कि पाफिर एंटारी कर दो दो, बालत कर दो हम झाल। जाई झाल। जिदो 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 प्रफटेश कर चाहिए पर अजाए ना कि अधिया कि अधिया अधिया निया विट ने जिए अधिया आधिया खुछ सब्सादिया वाइ राडियो तो लग प्राव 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 प